नमस्कार दोस्तों क्रियेटिव लाइब वीद कोकल में आपका जबागात है देखिए मैंने दो नमबर की ठाकुरजी की ड्रेस बनाई है और कितने सुन्दर ये ड्रेस बनाई है बनकर रेडी होई है ये मैंने एक बिल्कुल मेरे पास चोटा सा कपड़ा रखा था इनर लग रहे हैं ठाकुर जी और चलो ये शुरू करते हैं ये मैंने न ऐसे तिकोना करके कपड़ा ले लिया है ये इस कपड़े की लंबाई अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ मेजर करके मैंने ये चोक से निशान लगा लिया है थोड़ा सा मोड़ कर इसे ये देखिए ये बस धाई इंच की लंबाई मैंने इसमें लिया है और इसमें थोड़ा से लाई में भी चला जाएगा क्योंकि दो नमबर के ठाकुर जी की ड्रेस ही है ये इसके मैं चारो तरफ से लाई लगा दूँगी और थोड़ा सा इसे पलटने के लिए थोड़ा सा हिसा खुला छोड़ दूँगी ये देखिए कोर्नर को काट कर ठीक कर लेंगे और इसमें मैंने कर्स नहीं लगाए थे इसमें कर्स इसलिए नहीं लगाए थे क्योंकि जो मे निसिंग भी अच्छी आ जाती है तो ये देखिए मैंने न इसे इसे मैं थोड़ा सा अंदर करके इसके उपर से टॉप सीन लगा दूँगी ताकि ये अच्छे से बैठ जाए ये देखिए मैं इसके सिरफ न यहां दो हिस्वे पर ही टॉप सीन लगाऊंगी उपर की साइड इसमें टॉप से नहीं लगाऊंगी क्योंकि उपर के हिसे पर मुझे एक पट्टी रखनी है ये मेरे पास चोटी सी जो पट्टी बची हुई थी मैं बस उसमें से ही इसे काट कर बना देती हूँ इसको मैंने दोनों साइड से अब उतना देख लीजिए कि छोटा सा जो हमें बादने के लिए कपड़ा चाहिएगा जो डोरी चाहिएगी उस हिसाब से हम थोड़ा सा कपड़ा इदर और उदर दोनों साइड से इसमें निकाल लेंगे और ये देखिए इसे एक बार डबल फोल्ड करेंगे और ये मुझे थोड़ा चोड़ा लग रहा था इसलिए मैंने इसे थोड़ा और भी एक्स्ट्रा इसे कट कर दिया है और इसे मोड कर ऐसे इसमें सिलाई लगा देंगे ये देखिए कितना सुंदर ये इनर का कपड़ा होता है तो बहुत है फिनिशिंग के साथ इसमें काम किया जाता है और मैं इसे पूरा इस डोरी को आगे तक सिल्द होगी थोड़ा सा डोरी मैंने काटली मेरे पास एक छोटा सा ये लैस का टुकड़ा पड़ा था मैंने ये इसके उपर लगा दिया है ताकि ये पहने तो काफी सुंदर लगे ये देखिए बिल्कुल बहुत ही पाँच मिनट में बनकर रेडी होने वाली ये है ठाकि जी की ड्रेस है ये मुझे पहले इस लूप को लगाना ध्यान नहीं रहा था नहीं तो अंदर से इस लूप को लगा सकते हैं यह मैंने ना दो इंच का इस लूप को लिया है और इस लूपी को मैं इसके साथ अटेच कर दूँगी इसे बाहर से भी लगा सकते हैं कोई जाद दिकत वाली बात नहीं क्योंकि यह इनर का कपड़ा है तो बहुत ही सॉफ्ट होता है तो देखिए कितने अच्छी बन कर यह ड्रेस रेडी होने वाली है और मेरे पास जो यह थोड़ा सा और फैब्रेक बचा हुआ था इसमें मैं यह देखिए यह मैंने दो इंच चोड़ा लिया है क्योंकि मैंने एक साइड से इधर से मोड़ा और एक साइड इ इस पट्टी को मैं बना लूँगी यह देखिए कैसे इस पट्टी को रखना है इस बात का दियान रखिए देखिए यह मैंने बीच में इसमें निशान लगा लिया है और ऐसे करके उंगली रखिए और इस पट्टी को रख लीजिए मुझे ज्यादा लंबी पट्टी यह चाहिए मुझे तीन इंच की पट्टि चाहिए थी। यह मैं ऐसे करके इस पट्टि को रख दूंगा। ठाकुर जी छोटे ही हैं दो ही नंबर के ठाकुर जी हैं तो इसे लिए यह उन्हीं का ड्रेस है तो ज्यादा लंबी पटी नहीं चाहिए क्योंकि मैंने उन्हें उन्हें के हिसाब से इस ड्रेस को बनाया है तो देखिए कितनी सुंदर ये ड्रेस